नमस्कार दोस्तों मित्रों, मैं राजेश आ, अपने YouTube channel Anima the science of life में आपका स्वागत करता हूँ। दोस्तों, समय निकाल कर मैं जो है प्रयागराज के जो गंगा नदी है वहाँ पर वहाँ पर जो कछार है, वहाँ पर तरबूज, कद्दू, खरबूजे की खेती की जाती है गंगा जी की रेत में। वहाँ पर मैं आया हूँ और दोस्तों वहीं से ये वीडियो मैं शूट कर रहा हूँ। दोस्तों आपको दिखाता हूँ कि किस तरह से तरबूज उगाया जाता है और उसके कौन-कौन से फ़ायदे हैं, वो भी मैं आपसे बताऊँगा। देखिए तरबूज उगाने का पूरा प्रोसेसिंग, उसका पेड़ कैसा होता है, उसके फ़ायदे क्या-क्या हैं, सब कुछ इस वीडियो में आपको बताता हूँ। दोस्तों देखिए, चलिए।
तो जो तरबूज की खेती करते हैं वो रेत में एक गड्ढा बनाते हैं, चार पाँच फुट गहरा गड्ढा होता है और उस गड्ढे में अपने आप पानी आ जाता है और इस तरह से एक रास्ता वहाँ पे बनाते हैं।
तो ये देखिए, ये इस एक गड्ढा बना लेते हैं जो तरबूज उगाते हैं। इस तरह से ये गड्ढा बना लेते हैं और एक तरह से ये निकालते हैं ये रास्ता
उस रास्ते से ये बाल्टी और घड़े से वहाँ सिंचाई करते हैं।
बाल्टी और मटके से
इस प्रकार से ये यहाँ पे तरबूज की खेती ये लोग करते हैं।
दोस्तों इस कछार के आसपास के जितने गांव हैं, वहाँ के जो किसान हैं, जो परंपरागत से ये रेत की खेती करते आ रहे हैं, सदियों से उनके बाबा पर बाबा तक इसी काम में लगे रहे हैं, वही लोग आज ये रेत की रेत में ये तरबूज, खीरा, kakdi उगाने का काम करते हैं। दोस्तों इस काम में उनको बेइंतहा बहुत ही ज़्यादा मेहनत करना पड़ता है और तब जाकर ये फल हमको मार्केट में प्राप्त होते हैं। देखिए दोस्तों, इस प्रकार से ये तरबूज का ये फूल होता है और इसी फूल से ये फल बनते हैं और रात दिन की लगातार मेहनत और परिश्रम करने के बाद इनको तरबूज ये उगा पाते हैं दोस्तों, और इस तरबूज को उगा कर ये मार्केट में भेजते हैं। दोस्तों तरबूज उगाने में मेहनत तो बहुत सारा लगता है। आज मैं इसी के संदर्भ में आपको इस तरबूज के बारे में जानकारी दे रहा हूँ, किस प्रकार से तरबूज उगाते हैं और किस प्रकार से इसको मार्केट में भेजते हैं। दोस्तों इसके कौन-कौन से फ़ायदे हैं, पूरा का पूरा इस वीडियो में बताने की कोशिश करता हूँ। वीडियो में काफ़ी अच्छी जानकारी है, आप आखिरी तक बने रहिए। आपको ये तरबूज के पेड़ मैं आपको दिखा रहा हूँ। इस प्रकार से देखिए, बीच में एक रास्ता होता है और दोनों तरफ पेड़ लगे होते हैं। और दोस्तों यहाँ पर ही ये तरबूज इन्हीं पेड़ों में लगे होते हैं, यहीं से तोड़ तोड़ कर ये मार्केट में जाते हैं और यही इनकी जीविका का साधन है, इन्हीं से इनका परिवार पलता है। दोस्तों दोस्तों ये जो हमारे साथ बैठे हैं महापुरुष, ये मनीष हैं और ये जो है ये देखिए तरबूज एंजॉय कर रहे हैं रेत में बैठ के आराम से, इत्मीनान से। ये देखिए, और मैं भी देखिए ये तरबूज खाने जा रहा हूँ।
और भी कई दोस्त मित्र हैं, वो देखिए ढूंढ रहे हैं tarbooj को, अच्छा सा tarbooj लेके आने वाले हैं।
भाई खेत में tarbooj खाने का मज़ा ही कुछ और है, उसकी बात बहुत अलग है। ऐसे हम लोग लाते हैं, बढ़िया उसको पानी में डाल देते हैं, ठंडा होता है। अभी हम लोगों ने तोड़ के ये बाल्टी में देखिए रखा हुआ है। <clears throat> आज तो हम लोग की tarbooj पार्टी।
तो दोस्तों यहाँ पर कई तरह के tarbooj की वैरायटी है। ये एक देखिए, ये इस तरह से ये एक tarbooj है और उसका ये देखिए ये कलर आया है। इस तरह का भी कलर वाला जो tarbooj है बाज़ार में बिक रहा है, पीले रंग का निकलता है। लेकिन दोस्तों आपने विश्वास मानिए ये बहुत ही मीठा है। पीले रंग के tarbooj जो है उनको आप बाज़ार में कभी दिखे तो आप ख़रीदिएगा, थोड़ा महंगा लोग देते हैं, नई नई वैरायटी है, लेकिन ये मीठा बहुत होता है। और
दोस्तों आजकल कई प्रकार के ऐसे वीडियो वायरल हो रहे हैं जिसमें ये दिखाया जा रहा है कि tarbooj में लोग इंजेक्शन लगाकर उसको लाल कर रहे हैं अंदर पील और उसको पका रहे हैं। गलत तरीके के इंजेक्शन लगाकर उसको अप्राकृतिक ढंग से पका रहे हैं, जिससे कि वो हमारे स्वास्थ्य के लिए बहुत ही ज़्यादा नुकसानदायक है। दोस्तों ये जो tarbooj में एक तरफ ये पीला पीला स्पॉट दिख रहा है, ये इससे पहचान है कि दोस्तों ये नेचुरल तरीके से पका हुआ है और ये वो हिस्सा है जो रेत में रखा हुआ होता है और इसी से इस तरह का एक निशान बन जाता है। इन्हीं निशानों को देखकर आप बाज़ार में tarbooj खरीदेंगे तो निश्चित रूप से दोस्तों वो tarbooj डाल का पका होगा और जब डाल का पका होता है तभी इस तरह के निशान आते हैं। tarbooj चाहे जिस वैरायटी का हो, लेकिन निशान एक ज़रूर होता है उसमें।
<clears throat> दोस्तों मैं आपको बता रहा था कि जब tarbooj में रेत में जो पड़ा रहता है तो देखिए किस तरह से, ये देखिए ये जिस तरह ये tarbooj है, इसको आप देखिए ये एक ही रंग का इधर ये दिखाई दे रहा है, लेकिन जो हिस्सा रेत में है ये नीचे का, उसका कलर ज़रूर चेंज होता है। ये देखिए यहाँ पर ये इस तरह का एक स्पॉट का निशान आ जाता है। तो इससे ये पता चलता है कि ये जो फल है ये डाल का पका हुआ है और इन्हीं चिन्हों को देखकर आप बाज़ार में ख़रीदेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि हाँ ये ओरिजिनल डाल का पका हुआ है। ये देखिए इस तरह से, चाहे जिस रंग का tarbooj हो, चाहे काला हो या ऐसे धारीदार हो या जिस भी तरह का हो, लेकिन ये स्पॉट ज़रूर होता है जो नीचे की ज़मीन में छूता है, उसी की वजह से उसमें एक स्पॉट आ जाता है। ये देखिए मैं कई तरह के आपको दिखा रहा हूँ ताकि आपको विश्वास हो जाए। ये देखिए ये असली tarbooj की पहचान है, जिसे जो कि डाल का पका हुआ माना जाता है।
दोस्तों मैंने आपको दिखाया कि tarbooj जो फूल होता है दोस्तों वो पीले रंग का इस प्रकार से होता है। दोस्तों इसी फूल से फल बनता है। ये इस प्रकार से देखिए शुरू शुरू में एक छोटा सा फल बनता है और यही फल धीरे धीरे बड़ा होता है और इसके बाद फिर एक नया बड़ा फल बन जाता है, फिर उससे बड़ा फल बन जाता है। इसी प्रकार से ये tarbooj धीरे धीरे बड़ा होकर मार्केट में आता है, जो फुल साइज़ का होता है। दोस्तों tarbooj में 92 परसेंट तक पानी होता है। इसके अलावा दोस्तों ये ठंडे तासीर का होता है और दोस्तों इसमें तमाम तरह के खनिज और मिनरल्स, विटामिन सी ये भरपूर शरीर के लिए बहुत ही हितकारी होता है गर्मी के दिनों में।
दोस्तों, गर्मी के दिनों में जब बार बार प्यास सताती है और प्यास बुझती नहीं है, तब tarbooj खाने से कई घंटों प्यास नहीं लगती और पूरा शरीर जो है हाइड्रेट हो जाता है, पूरे शरीर में पानी की कमी जो है वो पूरी हो जाती है। बहुत ही अच्छा फल है गर्मियों के लिए दोस्तों, पूरी तरह से एनर्जी से भरपूर है, क्योंकि मीठा इसका स्वाद है, इसलिए ये भरपूर शरीर को ताकत पहुंचाता है, गर्मी से बचाता है। पेशाब रुक रुक कर आती है या पेशाब में जलन है या बूंद बूंद पेशाब टपकता है, तब आप गर्मी के दिनों में लगातार tarbooj का सेवन कर सकते हैं। tarbooj एक बहुत ही अच्छा गर्मी का फल है और दोस्तों इससे पूरा का पूरा शरीर, पूरी गर्मी जो है स्वस्थ बना रहता है। इसीलिए ऊपर वाले ने ये हमको उपहार स्वरूप दिया है और ऊपर वाले का धन्यवाद करिए कि tarbooj ना होता तो फिर हम क्या खाते गर्मी में, ज़रा सोच कर देखिए दोस्तों। दोस्तों tarbooj जो होता है वो हमारे हृदय के लिए बहुत ही अच्छा होता है। हृदय की जितनी ब्लॉकेज है उनको ये खोलता है, ये हृदय की धड़कन को सामान्य करता है, हृदय की गर्मी को बाहर निकालता है, उसको ठीक प्रकार से काम करने में मदद करता है, बैड कोलेस्ट्रॉल को कम करता है, ये खून को बढ़ाता है और साथ ही ये खून को जो है नॉर्मल रेंज में पतला करता है और खून में किसी प्रकार की गंदगी है उसको भी ये ठीक करता है, रक्तचाप को ये संतुलित करता है, रक्तचाप अगर बढ़ा हुआ है या घटा हुआ है उसको भी संतुलित करता है। दोस्तों ये ओवरऑल पूरी बॉडी के लिए बहुत ही अच्छा फल है। ये लीवर है, किडनी है, पैनक्रियाज है, शरीर के अंदर के जितने अंग हैं सबको हाइड्रेट करके उनको एक्टिव करने में मदद करता है, उनको शक्ति देता है। सारे अंग एक साथ जो है ना एक्टिव हो जाते हैं। और दोस्तों इसको खाकर यदि आप कहीं बाहर निकलते हैं गर्मी के दिनों में तो loo loo लगने का खतरा जो है वो भी बहुत ही कम हो जाता है, loo नहीं लगती है। दोस्तों उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अपने दोस्तों मित्रों को ज़रूर शेयर कर दीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि ऐसी वीडियो लेकर मैं आपके लिए आता रहता हूँ। मिलते हैं किसी ऐसे ही महत्वपूर्ण वीडियो के साथ फिर से, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद।